नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। अ, अगर मैं आपसे पूछूं कि कभी आपने सोचा है कि शहरों को आबाद करने की कीमत क्या होती है? अगर आपने नहीं सोचा है तो दोबारा सोचिएगा। अभी हम हैं दिल्ली के बख्तावरपुर गांव में, जहां पे कई एकड़ में किसानों की जो फसल फैली हुई थी वो बर्बाद हो गई। और बर्बाद होने का बुनियादी तौर पर रीज़न यही है कि यहाँ पे सरकारों ने अपनी अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई। जिम्मेदारी ना निभाने के साथ में जब शहर फैला तो उसका दबाव किस तरीके से गांव पे पड़ा है, उसका एक मजमून जो है हम इस तरह पे कह सकते हैं कि नालों का पानी जो है अब धीरे धीरे यहाँ की सैकड़ों एकड़ की ज़मीन पे फैल गया है। और ज़मीनों को अब अगर मैं अपने कैमरामैन से बताऊं तो वो दिखाएंगे कि ज़मीनें जो हैं अब पूरी तरीके से बंजर हो रही हैं, बर्बाद हो रही हैं। यहाँ के किसान कहते हैं कि वो तमाम दफ्तरों में अपनी शिकायतें लगा लगा कर परेशान हो गए, लेकिन अब उनके पास और कोई विकल्प नहीं बचा है।
2009 में ये गांव के जो ड्रेन थे वो इस जोड़ में डाले गए। उस टाइम गांव में इतनी आबादी नहीं थी, जिस पानी भी कम था, तो पानी इसके अंदर ही रहता था, लोगों को कोई समस्या नहीं होती थी। पर जैसे जैसे टाइम बीता यहाँ पर पानी इतना हो गया है कि ये हमेशा हर साल हर हर बार हमारे खेतों में भर जाता है पानी। और इसकी शिकायत हम 2009 में 2009 में हमारी जो आर डब्ल्यू ए थी, खंड विकास अधिकारी जो बी डी ओ होता है, और Delhi Government को रिटर्न में दी थी, बट उन्होंने कोई सुनवाई नहीं की। और 20-25 साल पुरानी ड्रेनेज आज भी हमारे यहाँ एज it is हैं, उन पे ना कोई सुनवाई हुई है ना कोई कार्रवाई हुई है।
PWD को भी, एमएलए को भी, निगम पार्षद को भी, केजरीवाल के यहाँ भी, सभी के यहाँ हमने जो है लगा रखी है, एप्लीकेशन भी लगाई है, गए भी हैं, लेकिन कोई एक्शन कोई नहीं हो रहा है।
मुख्यमंत्री केजरीवाल जी के जनता दरबार में भी मैं 2018 को रिटर्न में लेटर दे के आया था कि सर इस गंदे पानी के तालाब से हमारी ज़िंदगी नरक बन गई है, हम फसल बोते हैं, पानी आता है, बर्बाद हो जाती है, और इस पे अब तक ना कोई सुनवाई है। हर बार PWD ये भी कहता है कि सर टेंडर हो चुका है, काम शुरू होने वाला है, पर वो आज तक हमें दिख नहीं रहा कहीं पे।
अरे आप कागज कागजात भी लाए।
हमारे पास पूरी रिटर्न में सारे कागजात हैं। 2009 में जब हमने पहला लेटर दिया था खंड विकास अधिकारी को और अपने एसडीएम को, उसकी रिसीविंग है। उसके बाद आ, मैं आ, मेल कर चुका हूँ मंत्रालय जो PWD मंत्री के पास, सांसद महोदय से भी हमने लेटर लिखवाया, उस टाइम सत्येंद्र जैन जी हुआ करते थे पिछले टर्म में, पर आज तक यहाँ पे एक परसेंट भी कोई काम हुआ हो तो।
अगर कहीं खेती हो रही है तो उसके लिए पानी चाहिए। दिल्ली में सिंचाई के लिए किसान के पास कहाँ से पानी आ रहा है, पानी की स्रोत क्या है, ये एक कारण है बहुत बड़ा कि ये सब पीछे हमारे जो आप देख रहे हो रहा है। क्यों? क्योंकि दिल्ली में पिछले कई दशकों से जो खेती की जो पूरी एक जगह है, यानी जो क्षेत्रफल है, वो कम होता जा रहा है।
और सिंचाई के लिए सरकार ने कभी कोई साधन रखे ही नहीं।
हमारी यहाँ पे एक से डेढ़ बीघा ज़मीन आती है तो उसमें जैसे ही हम फसल उगाते हैं कुछ भी, जो भी हम फसल उगाते हैं, बारिश हो, थोड़ी सी बारिश होती है, यहाँ से ड्रेनेज का कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे। ये जो आप बंड देख रहे हो आप, ये लगी हुई है, ये तुरंत टूट जाती है ओवरफ्लो होते ही, ठीक है। तो उससे सारा पानी फसल में आता है, फसल चाहे फ्लावरिंग पे हो चाहे प्रोडक्शन के टाइम पे हो, वो तब जभी के जभी तबाह हो जाती है, ठीक। फिर उसके बाद में सूखने में कम से कम एक डेढ़ महीना लगता है, फिर उसके बाद में कोई और क्रॉप हम ग्रो करते हैं, तो सारा साल यही समस्या रहती है हमें। इसके लिए हमने बहुत बार जो क्या नाम है हमारे एमएलए हैं उनके पास भी बोला है, एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ लगाई है, पर इसका कोई समाधान नहीं है अभी। पिछले हम करीबन, मेरी उम्र कम है तो पिछले दस साल से मैं देखता हुआ आ रहा हूँ यही प्रॉब्लम चल रही है और इसका कोई सॉल्यूशन हमें मिल नहीं रहा है।
दस एक सालों से थोड़ी बहुत ज़्यादा मतलब बसागत बढ़ने लगी, बाहर के लोग, पहले गांव था बिल्कुल, फिर अब बाहर के लोग आने लगे, तो वही है, चीज़ें रिसोर्सेज तो कम होती ही हैं जब एक छोटे एरिया में ज़्यादा लोग बसे और फिर दिल्ली का एरिया है तो भीड़ भड़ाका हो गया, बिल्कुल वही चीज़ें, खेती की ज़मीन वैसे ही कम होती जा रही है। और दूसरा ये आप देख ही रहे हो जैसे पानी भर रहा है। अब दिल्ली में खेती बहुत कम ही समझो, बस बाहर बाहर के इलाके में है, और ये भी तब आ रहा है क्योंकि हमारा एरिया दिल्ली से बाहर का एरिया है, मतलब बाहरी एरिया दिल्ली का। और थोड़ी बहुत खेती है जो आसपास, यहाँ पे ज़्यादातर हम पालक और ये सब फसलें उगाते हैं, सरसों वरसों ये। तो वही है, हर साल का यही काम है, ये इससे पानी आता है। अभी इस साल तो बहुत ज़्यादा बारिश थी तो इसलिए बोने का तो टाइम ही नहीं मिला, वरना तो ये था कि पानी जैसे मतलब बो दिया हमने कि कई बार बुआई भी ख़राब गई, जुताई बुआई बहुत चीज़ें होती हैं, सब ख़राब जाती हैं, पानी भर गया, गंदा पानी है उससे तो फसल एक दो चलो साफ़ पानी हो तो एक दो पानी झेल जाती है फसल, लेकिन ये पानी नहीं झेल पाती क्योंकि इसमें पता नहीं कितने केमिकल हैं।
जो आमदनी का मूल है वो यही है, यहाँ से आमदनी होती है, यहाँ से जीरो हो रहा है फ़िलहाल। तो आप लगा सकते हो जीरो का मतलब जीरो ही होता है, कुछ नहीं आता। जब किसी की फसल ख़राब होगी, सारे साल की मेहनत ख़राब होगी, किसको बुरा नहीं लगेगा ये बताओ आप। पर बुरा जो लग रहा है वो बस हमें ही लग रहा है, ना सरकार को लग रहा ना किसी और को लग रहा। सब अपना आराम से कर रहे हैं, जिसकी फसल ख़राब हो रही है उसे पता लग रहा है।
परिवारों पे पूरा असर पड़ता है, परिवारों का भी पूरा असर पड़ता है। काम नहीं, जब यहाँ पे काम नहीं होता तो अपने घर में बैठे बैठे हमें पता है ना क्या होता है, टेंशन में आदमी डिप्रेशन में चला जाता है। पर नेता लोगों को क्या पड़ी है। केजरीवाल जी के पास हमारे अंकल जी गए थे, सेंटर को हमने लिख लिया, सब कहीं को सब अपने PWD के ऊपर थोप देते हैं, PWD ठंडी पड़ी है।
कुछ वो ही नहीं है।
क्या मतलब आप डिप्रेशन की बात करें, क्या आप लोगों को मान?
मानसिक हालत ऐसी हो जाती है ना कि जब कुछ होगा ही नहीं, पैसे ही नहीं होंगे आपके पास तो डिप्रेशन में ही जाओगे। और घर में पड़ा पड़ा खाली बंदा क्या कर सकता है।
इधर गवर्नमेंट से कोई वो नहीं मिल पा रही, इधर ज़मीन से कुछ नहीं मिल पा रहा, तो ऐसी मजदूरी करके इधर उधर काम करके अपना गुजारा करा जा रहा है।
दिल्ली सरकार जो Aam Aadmi Party की सरकार है, वो दिल्ली के गाँवों के लिए बिल्कुल मतलब उसका रवैया इतना ढीला है, वो गाँव में किस विकास करना ही नहीं चाहते।
कुछ साल से ये था कि थोड़ा सा रोड वगैरह ठीक होने लगे थे, क्योंकि दिल्ली का गांव है ये, तो है नहीं कि बिल्कुल देहात का है, बिल्कुल ही देहात का एरिया है, तो रोड वगैरह ठीक होने लगे। लेकिन इस बार इस एक दो सालों से ऐसा हो रहा है कि बिल्कुल ही मतलब देखना ही बंद कर दिया। गड्ढे हैं तो हैं। मैं जैसे अभी कहीं बाहर जाना पड़ जाए तो बख्तावरपुर से मेन जीटी रोड तक का रोड है, उस पर कुछ तो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, कुछ एक साइड में रोड छोड़ा हुआ है, उसका इतना गंदा हाल है, रात को लाइट नहीं जलेगी उस पर, और इतने गड्ढे हैं, जैसे बाइक वाइक से कोई जा रहा है, कई बार मेरी भी बाइक गई है गड्ढे में चली गई, बिल्कुल बैलेंस बिगड़ गया, गिरते गिरते बचा है बंदा, कईयों के एक्सीडेंट हुए हैं। तो ऐसा हाल है कि मतलब बिल्कुल ही एक तरफ करके छोड़ दिया है इस एरिया को। तो।
जो बख्तावरपुर के नक्शे हमारी संस्था ने आपको बना के दिए हैं, आप उनमें बड़ा ध्यान से देखिए। एक अच्छा खासा नक्शा है राजस्व विभाग का, हमने उसमें रंग कर दिए हैं। बस आबादी एरिया दिख रहा है आपको, ग्राम सभा दिख रही है, कृषि भूमि दिख रही है। फिर इसको हम गूगल पे, जो प्रधानमंत्री कहते हैं टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, हमने भी वही फैसले लिए। वो साफ दिखा रहे हैं कि ग्राम सभा पे कच्ची कॉलोनी कट रही है, सरकार ने कहा शहरीकृत गाँव है, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा। इतने सारे बाकायदा हज़ारों फार्म हाउस कट चुके हैं वहाँ पे। अमीर आदमी ने ज़मीन किसान से लेके फार्म हाउस बना लिया अपने। क्या वो उचित था? क्या मतलब क्या वो लीगल है? क्या वो कानूनी है? था तो कहाँ कानूनी है? एक तरफ किसान अपने खेत पे अगर कुछ बना लेते हैं ना तो सरकार तोड़ देती है उसको, कहती है ये आपने गलत किया। छोटा सा कमरा ही बना ले कि भी मैं खेत में खेती कर रहा हूँ, धूप हो रही है, लेट जाता हूँ, सामान रख लूँगा, अपने औजार रख लूँगा, किसी एक व्यक्ति को जिम्मेदारी दे दूँगा तू रह ले यहाँ पे, खेती अच्छी हो पाएगी। लेकिन वो अवैध था। फार्म हाउस कट गया, बड़ी बाउंड्री, स्विमिंग पूल बन गए, उन्होंने अपने मनोरंजन के लिए और भी व्यवस्था बना ली, वो सब सरकार ने उस पर कहा नहीं ये सब ठीक है। शहर जो बस रहे हैं, किस कदर बस रहे हैं, किन जड़ों से बस रहे हैं, वो सब तो सरकार कह रही है अवैध है। लेकिन किसान कृषि भूमि पे अगर किसान कुछ कर रहा है अपने लिए, वो सब अवैध है।